हेलो एवरिवन वेलकम टो वी आई पीटो सर्व मेरा नाम विपल और आज इस सेशन में हम लोग SSC CHSL जो एक्जाम आपका होने वाला है 12 अपरिल से स्टार्ट होगा 12 अपरिल से यह ग्याम स्टार्ट होगा और इसके आज हम लोग यहाँ पे क्वाइनटी अपिट्यूट्स के मैट्स के हम लोग एक्सपक्टर पेपर्स को सॉल्व करने वाले हैं आज मैंने लिए हैं पूरे की पूरे 25 कोश्चन मैट्स के जिसमें हम लोग quantity upitudes के, जिसके 25 questions solve करेंगे और ऐसे ही questions आपको exam में देखने को मिलेंगे तो आज हम लोग यहांपे क्या करने वाले हैं 25 questions solve करेंगे और ऐसे ही questions, similar questions आपको आने वाले exam में देखने को मिलेंगे जो exam आपका start कप से हो रहा है 12, 12th April से आपका एक्जाम सुरू हो जाएगा ऐसी सीजल का एक्जाम और इसमें अभी जाया समय है नहीं काफी कम समय है और आने वाले दिनों में हम लोग आने वाले दिनों में कुछ और ऐसे सेट्स प्रोवाइड किये जाएगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जोईन कर सकते हैं का लिंक मिल जाएगा आपको description box में जहां से आप जाकर के टेरीग्राम गूप जोईन कर सकते हैं और इससे पहले हमारे कुछ हैसी सीचेसल के मैंने paper solve किये थे previous year जो 2020 में जो exam हुए थे 2020 में उसके paper मैंने solve किये 25 question के sets I think 2 set मैंने solve किये थे CGL के भी solve किये थे 2 के भी solve किये थे तो वो सभी आप देख सकते हैं इन सभी का भी link मिल जाएगा आपको description box में ठीक है तो यह हमारे सामने question number one what is the value of the following minus 15 यह आपके question दिया गया ऐसे question यह simplification के जो question है यह question आपको 100% एक question 25 question में से एक question यह जरूर देखने को मिलेगा solve कैसे करेंगे से हम लोग सबसे पहले काम करेंगे small bracket का यह कितना आ जाएगा 21 minus 83 यह आजाएगा 12 ठीक है 98 is 72 72 72 और 12 84 यह कितना आगे total यह आगे 84 84 में 89 में 84 मैंस से कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 5 90 को डिवाइकर में 5 से कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 18 18 और मैंस 15 यह कितना जाएगा 3 option number 3 is the right answer आयूप आपको समझ माया होगा इससे भी कम समय आपको लगना चाहिए कि मैं यह पर आपको बता रहा हूं किस तरह के solve करते हैं question को आपको वह नहीं करना होगा आपको simple solve करना होगा और आपको answer mark करना होगा तो ऐसे question में 5 seconds 10 seconds जाया समय बिलकुल नहीं लगना चाहिए ठीक है और level ऐसा ही मिलेगा आपको C.T.S.L. की paper में next question talk करते हम लोग what is the distance between two parallel tangent of a circle of radius 8 cm circle है जिसका radius दिया गया 8 cm और 2 parallel tangent यहां से draw किया गया है इसके बीच के distance को बताना है हम लोग यहां पर हालांकि इस question diet कर सकते हैं हम लोग लेकिन एक बास समझ लेते हैं कैसे करते हैं एक circle draw करते हैं पहले हम लोग यह circle हो गया यह इसका center हो गया ठीक है अब यहां पर यहां पर दो parallel tangent draw किया गया है टैंजेंट यह होता हूँ क्या होता है वह circle को touch करते हैं निकल जाता है और इसका parallel क्या होगा इसका parallel ठीक इस opposite side होगा कुछ ऐसा और यह जो है tangent हमें क्या पता है यह 90 degree form करता है radius के साथ यह 90 degree form करेगा इस जगह पे हमसे पुछा गया इन दोनों के 20 का distance इन दोनों के बीज का distance क्या होगा यह जो हमें दिख रहा है यह यह क्या है डायमेटर डायमेटर क्या होता है टू आर रेडिस पता हमें रेडिस कितना 8 2 x 8 कितना आ जाएगा 16 16 cm क्या हो जाएगा distance between the two parallel tangent of circle of radius 8 cm इस circle का जो parallel tangent है इसके बीज का distance के इतना हो जाएगा 16 cm यानि की option number 1 आई होप आपको समझ माया होगा आपको ध्यान यह रखना है जब कभी एक particular circle में हम लोग कभी भी parallel tangent डॉक करेंगे तो क्या होगा उनके बीज का distance जो होगा वो circle के diameter के बराबर होगा ठीक है diameter क्या होता है twice of radius तो अंसर क्या हो जाएगा 8 x 2 16 cm अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर से करें दोस्तों के साथ स्वियर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से करें जिसे आगे भी बहुत अच्छे अच्छे expected questions आने वाले है quantity aptitudes के maths के 25 questions के set तो उसे आप मिस ना करें इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको notification मिल जाएगी और telegram group जरूर से join कर लें वहाँ पर आपको पाचल जाता है कि कब हमारे systems होने वाले हैं कब हमारे जो भी वीडियोज हैं वो कब आने वाली है ठीक है solve करते हैं next question क्या दिया गिए what is the radius of circle whose area is equal to the sum of the area of two circles दो circle है एक का radius 8 cm दूसरे का 15 cm और इन दोनों के area को sum कर देंगे तो जो हमें circle मिलेगा उसका radius क्या होगा यह पूछा जा रहा है ठीक है circle का area क्या होता है यह होता है पाई r square ठीक है जो sum करने पे जो हमें circle मिल रहा है वह बड़ा circle यह है ठीक है बाग के circle कौन से हो जाएंगे pi r square 80 square ठीक है plus pi r square second circle का pi 15 square ठीक है यहां से क्या हो जाएगा pi और pi cancel हो जाएगा r square किता मिल जाएगा यह हो जाएगा 64 और यह हो जाएगा 225 दोनों को add करें कितना आ जाएगा 289 तो r equal to root of 289 यह कितना जाएगा 17 cm तो 70 cm क्या जाएगा radius of bigger circle मतलो radius of उस circle का radius जब हम इन दो circle के area को add करेंगी जो नया circle बनेगा उसका radius कितना होगा 17 cm option number 4 is the right answer आपको यहाँ पर pi लिख करके calculate करें जोगत नहीं है यहाँ से आपका pi जो हो cancel हो जाएगा और फिर आप आसाइए से question को solve कर भाएंगे ठीक है ले ते next question question number 4 with a reference to a number greater than 1 एक number है जो की 1 से बड़ा है the difference between its itself and its reciprocal itself and its reciprocal is 25% of the sum of itself and its reciprocal अच्छा इन दोनों के भी इसका difference मतलब जो number है वो उसके reciprocal का difference जो है वो 25% इन दोनों के sum के बराबर है ठीक है by how much percent correct to one decimal place is the fourth power of the number greater than its square तो fourth power का number जो होगा मतलब जो भी number है उसका power 4 और power 2 के बीच का difference पूछा जारा है हमसे माल लेते हैं जो number की बात कर रहे हैं यहाँ पर वो number कौन सा है वो number हमारा X है यह हम लोगों लेट कर लिया क्या लेख कह रहा है difference between itself and its reciprocal difference between itself हैनि कि X इसके reciprocal यह किसके बराबर है is 25% 25% क्या होता है 1 by 4 sum of itself and its reciprocal sum X plus 1 by X ठीक है यहाँ पर हमें दिया गया है यह हमारे जो question में दिया गया इससे हम लोगों ने यहाँ पर एक equation ready कर लिया अब इस equation को solve करेंगे और आगे देखेंगे क्या हो पाता है यहाँ से क्या मिल जाएगा हमें X इसे इधर ले आएंगे यह क्या हो जाएगा minus X by 4 और यह क्या हो जाएगा यह है 1 by 4X यह इधर आजाएगा यह क्या हो जाएगा 1 by X solve करेंगे क्या मिलेगा 4X minus X divided by 4 equal to यह से क्या आजाएगा 1 plus 1 1 plus 4 आजाएगा थर 4 by 4X इस जगर से यह 4 और 4 cancel हो जाएगा क्या मिलेगा हमें 4X minus X यह आजाएगा 3X और यह आगया 5 by X ठीक है अब क्या कर सकते हैं सब लोग इससे इधर भेज दें यह क्या आजाएगा X square equal to 5 by 3 X equal to क्या आगया 5 by 3 आगया हमसे क्या पुछा गया by how much percent is fourth power of the number greater than its square number क्या था हमारा number था X इसका square हमें यहापे मिल चुका है हमें क्या चाहिए इसका fourth power कितना हो जाएगा 25 by 9 पुछा गया इन दोनों के basic का difference कितना percent ज्यादा है fourth power जो है वो इससे कितना percent ज्यादा है क्या करेंगे इन दोनों को minus कर देंगे क्या करेंगे इन दोनों को minus कर देंगे 25 by 9 minus 5 by 3 कैसे करेंगे इससे ब्रा लेगा 9 3 से multiply 3 से multiply कितना आ जाएगा 15 25 तो पंदर जाएगा कितना बचेगा 10 10 by 9 कितना आ गया यह 10 by 9 percent निकालना है 10 by 9 square कितना था 5 by 3 था तो यह हो जाएगा 3 by 5 और यह cancel होने के बाद यहाँ से क्या मिलेगा 9 और 5 तू जा 10 यानिक यह आ गया 2 by 3 और 1 by 3 क्या होता है 1 by 3 होता है 33.33 percent यह क्या होता है यह होता है 1 by 3 का value और हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर 2 by 3 इसका double कर देंगे 2 से multiply इथर करेंगे और 2 से इथर करेंगे multiply यह क्या आ जाएगा 66.66 percent approximate option हमें क्या दिख रहा है correct to one plus करेंगे तो यह क्या आ जाएगा 66.7 ठीक है यह कितना आ जाएगा 66.7 percent option number 2 is the right answer I hope यह clear हुआ होगा समझ में आया होगा यह question हम लोगों ने क्या है solve कि बहुत दिख सा question था बस थोड़ा सापको question के language को समझना था और से solve करना था समझ में आ रहा है ज़रूर से बता है comment box में लिकर के कुछी problem अगर हो रही है कुछी समझ में नहीं आ रहा है doubt है तो आप comment से में लिकर पूछ सकते हैं आगे बढ़ते है question number 4 के बाद question number 5 क्या दिया जा रहा है यहां पे a purchased a purchased two articles यह जो है दो आर्टिकल पर्चेज किया for 200 and 300 respectively and sold at gain of 5% and 10% respectively इसे बेचा है कितने परसंट पे 10% के profit पे और इसे बेचा है कितने परसंट पे sorry एक निट 200 वाले आर्टिकल को बेचा है 5% के profit पे और 300 वाले को बेचा है यह 10% के profit पे यह दिया गया है what was his overall gain percent overall gain percent कितना होगा अगर जब हम लोग 200 को बेचेंगे 5% profit कितना आ जाएगा 5,010 रुपे और जब इसे बेचेंगे 10% कितना आ जाएगा 30 ठीक है यह कितने पे 300,200,500 30,10,40 क्या जाएगा 40 by 500 यहां से cancel करेंगे यह हो जाएगा यह से cancel 100 से multiply करेंगे तो यह दो बारे में कट जाएगा और 4,2,8% हमारा answer आ जाएगा तो overall profit क्या हो जाएगा option number 1 8% I think आपको समझ में आया होगा क्या कि हम लोगों ने 5% डिया गया profit कितने पे 200 पे यह 10 हो गया 300 पे 10% है यह 30 हो गया दोनों को add की कितना हो 40 पे 40 रूपीज कितने पे यह आ रहा है दोनों का cost price को सम कर देंगे 200 पे 300 500 यह solve की हम लिगे 8% ठीक है clear लेते हैं इस question question number 6 क्या कहा जाएगा इस में एक है complete piece of work in 20 days we can complete 20% of the work in 6 days if they work together in how many days can they finish 50% of the work कह रहा है कि A जो है वो 20 डे में काम complete करता है यह A रहा इसे रखता है 20 दिन का समय B जो है यह 20% काम करता है 6 दिन में मतलब कितना करेगा total काम 30 डे में कैसे पता 20% क्या होता है 20 प्रे में ता 1 बाई 5 1 बाई 5 कर रहा है 6 डे में तो 1 कितने में करेगा 30 डे में 30 कैसे हुआ 6 इंटू 5 6 इंटू 5 30 ठीक है 30 आ गया अब क्या बोल रहा है अगर इन दोनों का L सम जा लिए कितना जाए टोटल वर्क total वर्क हमारा आ जाएगा 60 इसका आफिजिस कितना हो जाएगा 50 परसेंट कितना होगा इसका 50 परसेंट हो जाएगा इसका आधा यानि कि 30 कैसे करना है together यानि कि A और B दोनों की efficiency को सम कर देंगे 3 प्लस 2 या गया 5 solve करेंगे 6 6 days का समय लगेगा इन दोनों को साथ में 50 परसेंट वर्क को complete करने में option number 1 is the right answer अब देखरें किस लेवल के question पुछेंगे हैं इससे type के question पुछेंगे ठीक है यह लिते है next question, question number 7 क्या दिया गया है the 10 digit number यह number है is exactly divisible by 24 यह question आप मालने चले कि 90% chance है 25 question में से 1 question divisibility पर आने का यहाँ पर number कुछ और भी हो सकता है 24, 77, 78, 72 कुछ भी हो सकता है यह जो question है डीवी जिरूटी पर इस पर आप question जरूर मिलेगा ठीक है तो क्या क्या है हजारेस में यह number जो है यह 24 से divide हो जाता है क्या बोला जारा x जो है वो 0 के बराबर नहीं है y भी 0 के बराबर नहीं है then list value of x plus y यह number दिया गया है एक minute यह जो number है यह किसे divisible है 24 से 24 से divide होने का मतलब क्या है यह 8 से divide होगा और 3 से होना चाहिए 8 से भी divide होना चाहिए और 3 से भी divide होना चाहिए हम क्या करेंगे 8 और 3 का जो rule होता है उससे हम लोग इस पर चिक कर लेंगे 3 का रूल क्या होता है 3 का रूल यह होता है कि सभी को sum करना है जो भी digit डिये गए उनका sum कर दो अगर वो 3 से divide हो रहे हैं इसका मतलब यह number भी 3 से divide हो जाएगा अगर sum करें क्या मिलेगा 8 plus 6 14 plus 2 16 यह कितना रहा 16 plus x plus y ठीक है यह किस से divide हो चाहिए 3 से होना चाहिए 3 के table में 15 आता है 15 के बाद 18 आता है यह निकि x plus y का value कितना हो सकता है यह निकि x plus y का value 16 अगर 2 add कर दें कितना हो जाए 18 हो जाएगा 2 हो सकता है या फिर और क्या हो सकता है X plus Y का value 3 के table में क्या आता है 18 के बाद 21 आता है 16 में अगर हम लोग 5 add कर दे क्या मिल जाएगा 21 मिल जाएगा यानि कि X plus Y का value 5 हो सकता है और भी हो सकता है लेकि हमसे list पूछा जा रहा है तो हम लोग इन दो को ले चलते हैं अगर ये दोनों satisfy हो जाएगा दोनों में से कोई एक भी ठीक है ने तो फिर आके देख लेंगे X plus Y के value हो सकते है 21 के बाद 23 हो सकते है तो करते हैं अगर X plus Y का value लेते हैं पहले 2 अगर X plus Y का ले 2 है इसका मतलब X क्या हो सकता है और Y क्या हो सकता है क्योंकि दियाए कोशन में कि X जो है वो 0 नहीं होगा और Y जो है वो 0 नहीं होगा इसका मतलब X 1 हो सकता है और Y 1 हो सकता है यही होगा इसके सिवा और कोई option हमारे पास नहीं है अगर X plus Y का value 2 है और X और Y दोनों में से कोई भी एक 0 नहीं होगा इसका मतलब x भी 1 होगा और y भी क्या होगा 1 होगा अगर हम लोग यह जो number यहाँ पर दिया गया है 2 x6 00 00 y8 इसमें इस y के जगह पर रखते हैं अगर 1 तो क्या यह number 8 से डिवाइड हो पाएगा नहीं हो पाएगा 8 से डिवाइड कौन होता है जिसका last 3 digit last 3 digit जो है right hand side से वो क्या होना चाहिए 8 से डिवाइड होना चाहिए और यह 8 से डिवाइड नहीं हो रहा है इसका मतलब यह possible नहीं है ठीक है जब यह possible नहीं है रहने कि यह जो 2 है यह cancel हो गया मेरा अब क्या करें हम लोग अब next try करेंगे x plus y equal to 5 x plus y equal to 5 कर लेते हैं तो x और y का value यहां से क्या हो सकता है x का value और y का value हमें यह पता है यह divide कब होगा यहाँ पे अगर कोई number है और यह हम क्या करना है इसे हमें 8 से divide करना है क्या करना है इसे 8 से divide करना है यहाँ पे क्या होना चाहिए 1 तो होगा नहीं, 2 से 2 भी 8 पे नहीं होगा 3 नहीं होगा, 4 अगर 4 होगा, 8, 6 या 48 होता है यनि कि y का value क्या है y का value हमारा 4 हो सकता है और अगर y का value 4 होगा, x कितना हो जाएगा x हो जाएगा 1, तभी क्या होगा 4 प्लस 1 हमारा 5 को satisfy करेगा इसका मतलब y का value 4 और x का value 1 यह satisfy कर रहा है तो हम लोग कह सकते हैं x equal to 1 and y equal to 4 यह value होगा हमसे पूछा गया x plus y, तो x plus y कितना हो जाएगा 5, 4 plus 1 5 यह होगा आपका सही अंजर, option number 2 में दिया गया, option number 2 is the right answer 5, इस तरी किस से आप ऐसे question में solve कर सकते हैं, आपको examik क्या देखने को मिलेगा, 24 के जगब पे 72 कई बार पुछा गया है 78 यह number कई बार पुछा चुके है आपको पता होना चाहिए, 72 कब होगा 77 पूछा सकता है, यह कब होगा, जवापका number 7 से होगा divide 11 से होगा 78 कब होगा, जवापका number 13 से होगा और 6 से होगा इस तरीके से आप चिक कर सकते हैं, ठीक है लेते हैं, नेस्ट कोश्चन, I think यह समझ में आया होगा क्या दिया कि है नेस्ट कोश्चन, टू डाइगोनल्स टू डाइगोनल्स, टू डाइगोनल्स टू ड्रॉ इट, ठीक है, लाइन टेड़ा हो गया यह, अब ठीक है यह बन गया रॉम्बस इसमें कह रहा है कि इसका एक डाइगोनल यह रहा और इसका एक डाइगोनल यह रहा डाइगोनल्स कितना दिया है कि एक है 14 सेंटीमेंटर, एक है 48 सेंटीमेंटर हमें क्या पता है डाइगोनल जो होता है वो जिस जगह पे इंटरसेट करता है कट करता है उस जगह पे 90 डिगरी फॉर्म होता है क्या होता है 90 डिगरी फॉर्म होता है और टू एक्वल पार्ट में डिवाइड करता है byset करता है क्या करता है byset करता है अगर यह जो diagonal है एक मिर्स का naming कर दे रहे है A B C D diagonal AC जो है अगर इसका length 14 cm है अगर AC का length 14 cm है तो CO कितना हो जाएगा इसका half हो जाएगा 7 cm यह क्या हो जाएगा इसका half 7 cm और अगर BD 28 cm है 48 cm है तो BO क्या हो जाएगा इसका half हो जाएगा 24 cm यहाँ पर क्या बन रहा है यहाँ एक right angle triangle बन रहा है यह इसका दोनों legs है और यह क्या है इसका hypotenes है तो BC कितना आ जाएगा BC आ जाएगा 7 का स्कोर टीज़ स्कोर 600 पचिस यह कितना आ गया 25 ये कितना होगा 25 पूछा गया हमसे पेरीमेंटर क्या होता है 4 x 25, Centimeter हो जाएगा अंसर यानि कि 100 cm इसका सही अंसर होगा इसका पिरिमेटर होगा option number one is the right answer I hope आपको समझ में आ रहा होगा ऐसे questions आपको देखने को जिवड मिलेंगे ग्याम में से type के questions देखने को मिलेंगे question कुछ और भी हो सकता है लेकिन question का जो level है question के type जो है वो ही तरह के आपको देखने को मिलेंगे okay समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है तो comment box में लिखे बाद आएं और video को like करें लेते इस question question number nine क्या दिया गया a person deposit question number nine क्या दिया गया है a person deposit 8000 in a bank which pay 8% interest per annum the amount after 8 year will be simple question है 8% per annum 8 साल के लिए है कितना हो गया यह 64% कितने पर है यह 8000 पर है percent से 2,0 कैंसल हो जाएगा 648 similar कितना आ जाएगा यह आ जाएगा पांसो बार हो जाएगा क्या पुछा है हमसे amount पुछा गया यह तो इसका interest आ गया यह क्या आ गया इसका यह इसका interest आ गया हमें निकालना amount इसमें 8 यह जोड़ देंगे 8 पांस कितना हो था 13 होता है 13,120 यह हो जाएगा right answer रूपीज में है option number 3 is the right answer यह बहुत simple था आप ऐसे करते हैं यहाँ पे आपने देखा 8 यहाँ पे देखा 8 यहाँ पे 8 देखा 8 यहाँ कि 8 का क्यूब कितना होता 512 होता है 5,1,2,0 इसमें 8 यह जोड़ देंगे कितना हो जाएगा 13,120 इस question का अब उरली कर सकते हैं पांस सेकेंड में I hope यह समझ माया होगा लेते हैं next question 9 के बाद 10 क्या दिया जा रहा है इस question में इस question में लिखा है O, G, I, H O, G, I, H are respectively circumcenter circumcenter कौन है O है centroid G, in center I, auto center H of an equilateral triangle अच्छा which are these points are identical यह identical है ठीक है तो अब पूछ रहा है कि O, G, I, H में से कौन सा जो point है identical हो का मिलता है concert point एक ही जगह बनेगा आपको पता हो चाहिए equivalent triangle में क्या होता है यह सारे के सारे point एक ही जगह बनते हैं कहां बनते हैं एक ही जगह बनते हैं और यहनिकी जो ही point है circumcenter, centroid, in center, auto center all lie at the same point तो इस concert क्या हो जाएगर जमें चालो होगा यह रहा O, G, I, H सभी कैसे होंगे identical होंगे एक ही point बनेंगे ठीक है ऐसा सिर्फ और सिर्फ कहां होता है equilateral triangle के case में होता है otherwise आपको different points दिखने को मिल सकते हैं ठीक है यह जहां रखना है equilateral triangle में ortho center, circum center, centroid and in center all lie at the same point ठीक है यह question आपको पूपजा गया है SCC질 tool 2020 में October में जो फागडाउन के बाद जो exam होगा है उसमें किसी किसी दिन किसी shift में यह question पूपजा गया था आप समझ सकते हैं है सटे question आगी भी आपको जामें मैं दिखने को मिल सकते हैं यह किया है What is the value of cos x2 theta? क्या हो सकता है जहाँ पर आपको सिर्फ वोसिफ क्या करने है value को पुट करना है तो मैं वल्लू पुट करेंगे और हम हमें क्या मिल जाएगा answer मिल जाएगा साइनधिक कितना होता है, साइनधिक होता है, साइनधिक कितना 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 होता 8 हो जाएगा, इन दोनों के लसल में कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा 6 और यह कितना आ जाएगा, 2, 3, 3, 2, 5, 5 by 6, ठीक है एड करेंगे, यह कितना आ जाएगा LCM हो जाएगा 6 6, 8 जा 48 और 5, 53, 53 by 6, option number हमें दिखरा है 2, यह आपको हो जाएगा, right answer ठीक है इस तरह के simple question आपको जामें देखने को मिल सकते हैं, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना होगा value put करना होगा trigonometric ratio के और आपको answer मिल जाएगा यह next question, question number 12 क्या दिया गया, an article having mark price 900 was sold for rupees 648 after two successful discount, the first discount was 20%, what was the percentage rate of the second discount एक article जिसका mark price है कितने में, 648 में यह हो गया इसका SP selling price दो successive discount के बाद में जिसमें से एक discount, 20% पहला discount, तो second discount जो है वो हम से पूछा गया है, तो हम यहाँ पर कैसे इस question को solve कर सकते हैं 900 रुपया है, इसका cost है ML मतलब mark price है जो price लिखा हुआ होता है इससे पहले 20% जिसका discount दिया गया किपना हो जागा 20%? यह हो जाएगा 950, 1818 में जाएका 720 ठीक है लेकिन इसको बिजा कितने पह गया है 648 पे, अब कितना का discount दिया गया 48, 50, 60, 70, 72 72 का discount दिया गया है यहाँ पे कितने पह दिया गया है 720 पे कितना आ जाएगा 1 by 10 1 by 10 क्या होता है 10% यहनि कि option number 3 is the right answer ठीक है इस तरीके साब question को असानी से काफिक कम से में सौर्व गज़ते है 900 रुपए था 20% का discount दिये 20% कितना होता है 9,2 जा 18 20% का discount मतलब 8 9,8 जा 72, 720 रुपए 648 में कितना का में इस से 72 का में कितने पर 720 रुपए 10% काउंट हो गया ठीक है next question the platform of a station 400 meter long starts exactly where the last span of the bridge 1.2 kilometer long ends एक bridge जिसका length 1.2 kilometer जहां पर यह खतम होता है bridge हमारा वहीं से क्या सुरू होता है platform सुरू होता है जिसका length दिया गया है 400 meter how long will a train 200 meter long and traveling at a speed of 72 km per hour एक train जिसका speed है 72 km per hour 200 meter लंबा है had to cover the distance between the starting point of the span of bridge and the far end of the platform मतलब माल लेते है यह हमारा अगर यह bridge है इस जगह से शुरू हुआ इस जगह पिंट हुआ जिस जगह से क्या है उस जगह से हमारा platform है यह क्या है dot line जो दिख रहा है यह क्या है यह platform है यह platform है और यह bridge है यह platform है और यह क्या है यह bridge ठीक है तो जिस जगह platform खत्म होता है वहां से शुरू क्या होता वहां से हमारा जिस जगह पे bridge खत्म होता मतलब इस जगह से वह स्थाट होता है कहां तक जाता है इस इंड तक मतलब इस पोजिशन तक जाता है यहां तक जाता है तो इस जगह से इस जगह यह कितना हो जाएगा इसका स्पीड कितना दिया गया इस स्पीड है 22 km per hour इसे convert करेंगे हम लोग मेटर पर सेकेंड में कितना आजाएगा 18-4 जा 520 20 मेटर पर सेकेंड क्या करना है? हमें निकाला कितना time लेगा time क्या होता है? time होता है distance by speed कितना आजाएगा? distance आजाएगा ये 1200 2400 और 200 train का लेंद 1800 को डिवाइड कर देंगे 20 से कितना ये आगया? ये आगया 90 90 सेकेंड और option में दिया गया minute में कितना हो जाएगा? 1.5 minute 1.5 minute option number 1 is the right answer I think आप कोई समझ माया हुआ ये question इसमें ये दिया गया एक platform है एक bridge है ठीक है? जिस जगह पे bridge खत्म होता है उसी जगह से क्या सुरू होता है हमारा platform सुरू होता है इस जगह से और bridge का लेंद दिया गया 1.2 km 1200 मिटर और platform का लेंद दिया गया 400 मिटर एक train है जिसका लेंद 200 मिटर है जो start कहा होता है जिस जगह से bridge सुरू होता है कहां पर तक जाता है जह जगह पे हमारा पुरे प्रेटफॉर्म को क्रॉस कर जाता है तो हमसे पुछा गया है और ट्रेन का स्पीड दिया गया हमसे पुछा गया है ये इसे पुरे पुरे ब्रेज और प्रेटफॉर्म को क्रॉस करने में कितना time लगेगा minute में time क्या होता है distance by speed distance कितना आ जाएगा bridge का length plus platform का length plus train का length कितना जाएगा 12 plus 4 16 plus 2 1800 और speed है 20 km per hour 72 km per hour उसको हम लोग चेंज कर लिए meter per second में कितना 20 meter per second divide कर दी कितना 90 second option minute में दिया गया है क्या करें हम लोग 90 second को convert कर लेंगे minute में कितना जाएगा 1.5 minute clear अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को like करें और problem में कुछ है doubt है तो आप नीचे लिख के पूछ सकते है comment section में next question 14 PQR is an isocelous triangle PQR क्या है एक isocelous triangle is such that PQ equal to QR equal to 10 cm and the angle PQR is 90 degree what is the length of the perpendicular drawn from Q on PR तो मुझे पहले यहां पर एक triangle draw करना होगा triangle कैसा है right angle triangle है यह questions पाचल रहा है एक angle 90 degree है ठीक है यह triangle हो गया नाम देते इसका यह हो गया P यह हो गया Q और यह हो गया R ठीक है यह कैसा है यह एक right angle triangle है क्या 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 दिया कि PQ जो है यह 10 cm है QR जो है 10 cm है और यह angle कितना है यह हमारा antiregddy है what is length of perpendicular drawn from Q to R perpendicular draw करेंगे Q से PR पे उसका length पूछ रहा है मतलब प्रवड़ कुछ ऐसा होगा ठीक है अगर यह दोनों इसका legs है right angle triangle का 10 और 10 तो high potence कितना हो जाएगा 10 square पर 10 square कितना हो 10 का square 100 plus 100 root 200 हैने की 10 root 2 यह कितना आ जाएगा 10 root 2 ठीक है अब यह जो है Q और जो यह draw किया इसका नाम कुछ रहते है P Q R है इसको रहते है M तो Q M जो है Q M का length कितना होगा Q M हम सबको पता है कि यह क्या होता है product of legs हैने की 10 into 10 divided by hypotenuse 10 root 2 जब कभी ऐसा कोई question आ है जिसमें आपको perpendicular निकालना हो जो draw कहां से किया गया हो 90 degree जिस जग अप angle बन रहा हो उससे hypotenuse पे इसका length क्या होता है इसका length होता है product of leg divided by hypotenuse 10 into 10 divided by 2 यहां से 10 से 10 cancel हो जाएगा और यह कितना आ जाएगा 5 root 2 तो option है option number 3 यहां पे दिख रहा हमें 5 root 2 जो की होगा इस question का सही answer centimeter में है यहां पे centimeter हम लोग लगा लेंगे ठीक है I think यह समझ माया होगा जब कोई जैसा कोई question है क्या करेंगे हम लोग base और perpendicular दोनों को product करेंगे और divide कर देंगे किसे hypotenuse से यह next question एक trigonometry question है theta जो है वो क्या है 90 degree से 90 degree और 0 के बीच में लाई कर रहा है और हमें निकालना theta का value क्या होगा दिया गया है 3 cos theta plus sin theta equal to 1 है यहां पे 4 option दिए गया है सबसे एचा क्या होगा है इसमें हम लोग value put कर देख लें जिस value satisfy कर जाएगा 1 आ जाएगा वो मेरा सही answer हो जाएगा ठीक है check करते है 0 0 put कर कितना हो जाएगा cos 0 यहने कि sin 0 0 put कर कितना हो जाएगा sin 0 हमारा 0 होता है यह जीरो हो जाएगा और यह क्या जाएगा जो भी आएगा root 3 का सबसे आएगा 1 कभी नहीं आएगा यह हमको सबसे आएगा अप्सन नोबर 1 हमारा कभी नहीं होगा 30 पुट करिंग कितना जाएगा sin 0 होता है 1 by 2 होता है और यह root 3 में कुछ नहीं कुछ आएगा यह यह भी हमारा नहीं हुपा यह भी हमें 1 नहीं देने वाला इतना समझ में आ रहा हमें फूटफ़ा पूट कितना होगा, 1 by root 2, यहां पूट करें कि रूट 3, इंटो रूट 2 आजाएगा, रूट 5 आजाएगा, तो यह भी हमें नहीं दिएगा, 90 पूट करें, sin 90 कितना होगा, sin 90 होता है, 1 होता है, और cos 90 कितना होगा, cos 90, cos 90 होता है, हमारा, इस question मुझे कुछ गल्ती लग रहा है, यहां पे cosec नहीं होगा, यहां पे cosec नहीं होगा, 1 minute, मैं सही करेता हूँ, यह जो cosec है, यह cosec नहीं है, यह क्या है, यह बस cos है, cos theta, यह क्या है, यह है cos theta, अब अगर यहां से हम लोग ट्राइ करें, option 1 से check करते हैं, 0 पुट करेंगे, cos 0, यह 0 हो जाएगा, यह बचेगा, sin 0, अब कोईश करते हैं हम लोग, option solve करने की, यह 0 है, 0 पुट करें, cos 0 कितना होता, cos 0 1 होता, यह root 3 आ जाएगा, sin 0 होता है, हमारा 0, यहां से root 3 मिलेगा, यहनि कि हमें यह satisfy नहीं कर रहा, 1 नहीं दे रहा, यहनि का option 1 नहीं होगा, 30 पुट करेंगे, कितना आ जाएगा, cos 0, sin 0, 1 by 2, यहां से भी हमें नहीं मिलने वाला, 45 पुट कितना आ जाएगा, root 3 by root 2 आ जाएगा, यहां से भी हमें नहीं मिलेगा 90 पुट किता मिल जाएगा कॉस्ट 90 होता है हमारा 1 होता है सारी कॉस्ट 90 हमारा 0 होता है इस जगह से हमें 1 मिल जाएगा यहने की option number 4 हो जाएगा इसका right answer 90 डिगरी पर हमें यह values हमें 1 मिलेगा ठीक है इस तरीके साब check कर सकते हैं question थो अचा mistake हो गया था I hope आपको समझ माया होगा किस तरीके समर्व ने solve किया अब लेते next question question 16 क्या दिया गया है the average of the average of a series of 21 members is equal to 43 21 members है इनका जो average है वो कितना दिया गया है 43 है the average of the first 11 of them first 11 का average कितना है 33 है ठीक है average of the last 11 कितना है 53 है the 11th number of the series is 11th numbers का क्या होगा अब यह question जो ऐसे questions अभी हम लोग जब arithmetic series में जो arithmetic series हम लोग का चल रहा है जिसमें average questions हम लोग ने solve किये थे इस तरीके के बहुत सारे questions हम लोग ने वहाँ पे solve किये थे अगर आप लोग ने वह series देखी है वह video देखा है average का इस question को आप solve करने में पांस second का भी समय नहीं लेंगे वह कैसे मैं बता रहा हूं कैसे कर सकते हम लोग यहाँ पे यतने भी total members है 21 उनका average कितना है 43 है पहले 11 का पहले 11 कितना है 53 और last 11 कितना है 33 हमें चाहिए 53 क्या करेंगे हम लोग अगर इस 53 में से 10 इसको दे देंगे यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 43 और यह कितना हो जाएगा यह 43 हो जाएगा क्या कि हम लोग 53 में से 10 इसको हम लोगों ने दे दिया यह 43 हो गया यह कितना हो गया यह हो गया 43 हमें के चाहिए था हमें चाहिए था सभी 21 members का 43 43 43 43 इसका मतलब जो 11 नंबर होगा वो क्या होगा 43 होगा option number 2 is the right answer किता simple question था आपको समझ में आया होगा लेते इस question क्या दिया जारा what is the ratio between the fourth proportional of 349 and mean proportional between 2 and 98 अगर last question यह average का question का समझ में नहीं आया हो आप एक काम कीजेगा कि अर्थमेटिक स्रीज में average के जो questions मैंने solve किये हैं जिसमें हम लोगोंने 30 questions solve किये हैं पार्ट 1 पार्ट 2 और पार्ट 3 में उन सभी questions के एक बार revise कर लेजेए वहां से आपको average कि सारे concept मिल जाएंगे different types of questions किस तरीके समलोग solve करते हैं वह आप हां सीख पाएंगे ठीक है इसका आपको इन यह अर्थमेटिक स्रीज है अगर देखना चाहते हैं तो इस i button पर click करेंगे यहां पर आपको इसकी प्लेस्ट मिल जाएगी ठीक है यह क्या दिया जा रहा है यहां पर 3,4,9 रेशियो बिट्विन इसका निकालना इसका निकालना इन दोनों का ठीक है पहले निकालते हैं इनका 4th proportional नमबर कौन कौन से है 3,4,9 माल लेते हैं जो 4th नमबर है वो क्या है x है ठीक है तो यह कैसा हो जाएगा 3 is to 4 equal to 9 is to x 3 by 4 equal to 9 by x यहां से solve करेंगे x कितना आ जाएगा x आ जाएगा यह 3 से यह 3 cancel हो जाएगा 4th यह 12 x कितना आ गया यह 12 आ गया अब क्या कह रहा है अब यह कह रहा है कि अब यह कह रहा है निकालना मीन पॉस्टन किसका 2 और 98 का माल लेते हैं इन दोनों का मीन पॉस्टन हमारा क्या है y है क्या है y माल लेते हैं इन दोनों का जो मीन पॉस्टन है वो क्या है वो है y तो कैसे करें हम लोग 2 is to y equal to y is to 98 यह तो होता हमारा मीन पॉस्टन जो यहां पर हमारे y लिखे हैं यह क्या आ जाएगा 2 by y equal to y by 98 sorry 98 98 तो y equal to y square equal to 98 into 196 और यह क्या होता है y equal to इसका root करें कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 14 ठीक है क्या पुछा गया था x और y का ratio तो 12 is to 14 इसका मतलब 6 is to 7 option number 3 is the right answer 6 is to 7 I hope आपको समझ में आया होगा यह question भी ते next question क्या दिया गया है यहां दिया जा रहा है a plus b equal to 11 a plus b equal to 11 a b का value 15 हम से पुछा गया है a square plus b square यह a square plus b square यह क्या है a square plus b square है ठीक है इसका value पुछा गया है बहुत ही simple है क्या दिया गया है a plus b equal to 11 दिया गया है क्या करेंगे हम लोग कर देंगे squaring both side squaring both side यह कितना आ जाएगा a square plus b square plus 2 a b equal to 11 का square 121 और a b का value हमें दिया गया है 15 क्या करेंगे इसके जगर put कर देंगे 15 को तो क्या आ जाएगा a square plus b square plus 2 into 15 equal to 121 यहां से पुछा क्या है हमसे पुछा गया a square plus b square के value को तो a square plus b square equal to कितना जाएगा 121 minus 30 इसका मतलब 91 तो option number one is the right answer option one क्या हो जाएगा 91 का answer हो जाएगा a square plus b square का value हो जाएगा 91 clear वैसे question आपको देखने को मिल सकते है definitely मिलेंगे ऐसे CHSL के paper में आपको ऐसे question देखने को जरूर मिलेंगे यह है next question sign x का value हमें यहाँ पे दिया गया है 12 by 67 क्या दिया गया है sinus का value 12 by 67 what value of x 10x का value पुछा जा रहा है अब इस question को हम लोग कई तरिकों से कर सकते हैं अगर हमारे पास यह एक right angle triangle है यह क्या है एक right angle triangle है और यह अगर ठीटा है यह 90 degree यह ठीटा है तो sinus क्या होता sign होता है perpendicular by hypotenuse तो यह हो जाएगा perpendicular और यह हो जाएगा hypotenuse ठीक है हमसे पुछा रहा tan tan क्या होता है tan होता है perpendicular by base तो हमेशा क्या होगा इस जगह पे perpendicular में हमारा जो है वह क्या है इस जगह पे हमेशा 12 आएगा तो यहाँ पे अगर आप दिखना है चाहिए option चेक करें तो निम्रेटर में 12 कहां है हलंकि यह base निकला हôm पड़ेगा नहीं भी निकलने काम चाहता है निम्रेटर में 12 कहां है 12 हमारा जिर्फ सिर्फ इसमें नहीं है इसमें 2 असल फॉर में है तो option 4 अपका राज़न सर हो जाएगा इस तरीके से नहीं का सकते हैं राप या फिर आप या करें इसको टातर आजाएं यहांँ कर लेлом आपको यह जो वैल्यू है यहां मिल सकते हैं यहां पर क्या दिया गया है सेकंड तरीका में बतारों आप लोगों इस तरीके से कर सकते हैं साइन स्क्वाइर एक्स प्लस कॉस स्क्वाइर एक्स यह होता वन के बराबर तो कॉस स्क्वाइर एक्स कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 1- sin square x यहां से इसको उटा जाए square को यह root आ जाएगा क्या करें 1 में से 12 by 37 sin s के value को put करके इसको square कर देंगे यह कितना आ जाएगा 37 का square कितना होता है 1369 12 के square 144 divided by 37 का square 1369 यह कितना आ जाएगा यह आजाएगा 1225 यह आजाएगा 35 और यह आजाएगा 37 ठीक है यह हमें यहां से मिल गया यह क्या मिला है यह मिला हमें cos का value हमसे पूछा क्या गया 10 theta का value 10 x का value 10 x क्या होता है sin x by cos x sin x कितना दिया गया sin x से 12 by 37 cos कितना है 37 by 35 यह हो जाएगा इससे यह cancel हो जाएगा 12 by 35 मिल जाएगा यह क्या आपको दिख रहा होगा option number 4 में दिया गया है इस तरीके से आप कर सकते हैं इस तरीके से कर सकते हैं जिसमें आपको time कम लगे I think time कब सबसे कम इस तरीके से लगेगा इस तरीके में आप comfortable भी होंगे और असानी से question को solve करके आप 2 marks गेन कर सकते हैं यहां से ठीक है 19 के बाद next question लेते हैं question 20 यह क्या दिया गया है 32 percent of x equal to 3 percent of y y और x के ratio निकालना है क्या कर सकते हैं इससे percent से percent cancel हो जाएगा और y by x करना y by x कितना आजाएगा 22 by 30 यानि कि 11 is to 15 कितना आजाएगा 11 is to 15 option number 2 is the right answer बहुत ही simple बहुत ही simple सा question था question देखते ही हम लोगों लोगों solve कर दिया आप भी question को देखते ही सिधा answer tick कर सकते हैं 11 15 आएगा y उपर में है y is to x पुछा गया है तो कितना आजाएगा 11 is to 15 clear next question यह है data interpretation question डिया के question को 4 या 5 आपको देखने को मिलते हैं और कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक set में 3-4 question जो भी होते हैं डिया के वो सारे सारे different भी होते हैं लेकि यहाँ पे जो भी question सारे के सारे same question है डिया सेम है और इससे question different है और ऐससे क्या होता है जो डिया का question होता है 25 questions में से 4 या 5 questions तीन 4-5 question पुछी जाते हैं वो आपको एक 7 कभी नहीं मिलेंगे question number 1 मिल जागा आपको 1 डिया question मिल गया question 7 मिल जागा person 12 मिल जागा एसा करके मिलेगा कि banking exam जा में ऐसा नहीं होता है banking exam में जा होता सारे के यहां है इसके आद डालें तो हम लोग यहां पे यहां है यहां पर यहां लिए यह यहांी यह यह दिखते हैं किुस तरीके से मैं लोग कर सकते हैं पहले पढ़ते है question को क्या लिखा गया है, question में दिया गया है, the full marks for a paper, full marks for a paper is 300, कितना है, 300 full marks है, यहां लिखना, full marks है, the breakup of the marks into theory, theory को x से लिकरा है, practical y and z है project के लिए, which are three components of the evaluation, यह तीन component है, जिसको ratio में divide किया गया है, 6 is to 5 is to 4 के ratio में ठीक है, in order to pass, one has to score at least 40%, 50% and 50% respectively in x, y, z, x, y, z में respectively आपको 40%, x में, y में 50% और z में 50% marks लाने होंगे, तभी आप pass हो सकते हैं, and 60% aggregate में सभी को मिला करके 60% marks आपको लाने होंगे, the marks scored by four students, a, b, c and d, यह comma होगा, ठीक है, a, b, c and d, sown in the given bar graph, यहाँ पे इन लोगों का marks हो किया गया है, not percentage, यहाँ पे क्या सो किया गया है, marks, और यह a, b, c, d, यह students है, ठीक है, सबसे पहले हमें थोड़ा सा, जो, जो यहाँ पे language न पार्ट दिया गया, इसे तवसा समझना होगा, और यहाँ से value को निकालना होगा, सबसे पहले हम यह क्या देख रहे हैं, जो full marks है, जो full marks है, वो कितना है, वो 300 है, वो कितना है, 300 है, इसे तीन पार्टमेंट ब्रेक किया गया है, एक है, छूरी, इसे लिखते हैं, x से, एक है practical, जिखते हैं, y से, और z क्या है, project है, इन तिनों का break up दिया गया, 6 is to 5 is to 4 के ratio म कितना हो जाएगा, 6 और 4, 10 और 5, 15, यहां से क्या आ जाएगा, यह जो 15 आ रहा है, 15 किसके बराबर होगा, 300 के बराबर होगा, जा जाएगा, 1 का value कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा, और x कितना है, x का ratio 6 है, 20 इंटो 6, 120, तो x का जो full marks कितना हो गया, 120 हो गया, y कितना हो जाएगा, 20 इंटो 4, 80, यह हम लोगों ने यहां पर calculate कर लिया, अब सभी का अपना-पना passing marks है, यहां पर लिख रहे है, passing marks, x कितना 40%, 120 का full कितना हो गया, 48, यह हो जाएगा, 48, एक काम करते हैं, इस से लिखते हैं, कुछ different color से, ताकि समझ में आए, यह क्या है, यह है, यह है passing marks, 48% of 120, 12, 4, 48, यह हो गया, 48, 50%, कितना हो जाएगा, 100 का, 50, 50%, 80 का हो जाएगा, 40, ठीक है, और aggregate जो है, वो 60% है, तो full marks कितना है, 300, इसका 60% कितना हो जाएगा, 180, यहनि कि आपको total जो aggregate passing marks है, वो कितना लाना होगा, बूलाना होगा, 180 marks, किसमें? total, ठीक है, तभी student pass करेगा, individual pass होना चाहिए, और aggregate भी pass होना चाहिए, यह पूछ रहा है, how much percentage marks more than B has C scored in practical, practical कौन सा था, practical था हमारा Y, Y focus करना है, B और C के, तो B का Y, Y कौन सा है, Y है red color से है, B का Y है 50, और C का Y है 80, इसमें कितना यह जादा है, यह पूछ रहा है, 80 मैस 50 कर दे कितना आजाएगा, 30, 30, option number 3 is the right answer, यह पूछा गया था, B has more than B has C, C के पास कितना ज्यादा है, B से, C का है 80, और B का है 50, दोनों का difference लेंगे, कितना आजाएगा, यह आजाएगा, 30, यह आजाएगा, 30, तो यह हो जाएगा, right answer, option number 3, I think यह clear हुआ होगा, next question क्या है, 22, 22, इसमें भी जो भी, DI दिया गया है, बिल्कुल सेम है, जो हम लोगों ने यहाँ पहले निकारा था, तो हम लोगों पीछे वाले question से data यूज कर लेंगे, यहाँ पे, और question क्या पुछ आजाएगा, what is the average marks of the false student in theory, theory में, theory कौन सा था, theory हमारा था, X, X में जो सभी false student का निका 60, 260, कितने student है, 4, 4 से divide, कितना आज़ेगा, 4, 88, 84, 85, sorry 65, 4 से 94 होता है, 65, 65, option number 3 is the right answer, तो एक question आपको solve करें, थोधा time लगा, लेकिन अगला question आपका बहुत जिल्ली हो गया, ठीक है, तो अगर एक ही DI से 3-4 question आ रहे हैं, तो काफिछी बात है, एक question आप solve करें, और यह वो मि पूले questions में, उस data का आपको use हो सकता है, ठीक है, लहाला कि इस question में, इस particular question में, 22 question में, हमें कोई use नहीं हुआ है, लेकिन अगर आगे देखें, हम लोग question को, क्या पूछा जा, who among the following, who among the students could not pass, कौन से student pass नहीं करेंगा, इस question में हमें, चो data use निकाले थे हम लोग, first question में, उस उसका यहां पर use हो सकता है, करना ही पड़ेगा हमें, क्योंकि निकालना है कि कौन से student pass नहीं होंगे, ठीक है, देख लेते हैं, यह रहा, pass होने के लिए क्या चाहिए, 48 चाहिए, x में, 50 चाहिए, y में, 80 चाहिए, 40 चाहिए, z में, देखते हैं, किसके पास इतना marks नहीं है, a के पास चक करें, तो a के पास 60 है, pass हो गया इसमें, 70 है, pass हो गया इसमें, और 50 है, इस अभी में pass है, b का चक करें, 50 pass हो गया, 50, ठीक है, pass हो गया इसमें भी, 30, z में इसे 30 mark से होना चाहिए, कम से कम 40 mark, तो यह b fill कर गया, b जो है, यह fill कर गया, अब चक करते, c का, c, किसमें पूछा था option क्या था इसमें अच्छे सारे option करें B A B सभी को चेक करना पड़ेगा B तो fill कर चुका है C का चेकर C का 70 है 80 60 है यह pass है D का चेकर 80 है pass 70 पास 30 यह फिर से fill कर गया निकि B और D जो है and D option number 4 ठीक है I hope यह समझ माया होगा इस question में आपको data का यूज करना पड़ा तो data अब जो निकाले थे उसका यहां पर हो गया तो data को जब भी निकाला करें तो यह हमेशा या रखेंगी ऐसे question आगे आ सकते हैं उसमें data का यूज हो सकता है कभी करते हैं कि हम लोग rough state में निकालते हैं और rough state में इतना गंदा निकालते हैं दुबारा खुद पढ़ने पाते हैं खुज ने पाते कहां किये थे तो फिर से में निकालना पड़ता है उसमें timer बढ़ाद हो जाता है जब भी di question solve करें तो किसी एक side में करें और उसे आप चाहें तो अपने pencil सित्वा सा एक box बना सकते हैं आपको clear पार चले कि यहां पर मैंने di question को solve के data को interpret किया वहां पर इसका यूज आपको आने वाले question में हो सकता है next question क्या है arrange the students b c d according to the ascending order of the aggregate score aggregate marks scored by them अच्छे इनका aggregate marks निकालना है उसे फिर ascending order में करना है किसे b c और d को एक ही बात नहीं करना है यहां पर b c और d focus करना है तो भी का देखें कितना आ जएगा 50 & 50 and 130 यह कितना आ गया 130 c क्तना जाएगा 70 & 80 & 50 & 60 & 210 . d कितना कितना जाएगा 70 &80 & 50 & 60 & 180 यहां सयकर देखें सिंद्ध लिग में करना है सबसे कम कों है अच्छे करना है it उसके बाद कॉन है उसके बाद है d उसके बाद है c तो कुछ इस डंग का order होगा BDC, BDC option number 2 में दिख रहा है, यह हो जाए गस का right answer, I think आपको समझ माया होगा, ascending order question था, सब कुछ सम करना था, aggregate इसको निकाला था, उसको ascending order में arrange करना था, आसानी सम लोगों ने कर लिया, अब एक और question है, यह last question, इस पुड़े 25 सेट का, सीजेसल, सीजेसल कॉइनटी अबिट्यूड, मैस के सेट का, यह 25 सेट नहीं है, क्या दिया, given, A plus 1 by A, मैं तो question कुछ इस रंग से लिखा गया है, मैं यहाँ पे एक बाल दे रहा हूं, clear, क्योंकि type करने में कभी कई दिक्कत होती है, A plus 1 by A equal to 2 ह ठीक है, और पुछा जा रहा है, आपसे A to the power 118, plus 1 by A to the power 117, इसका value क्या होगा, ठीक है, यह आपसे पुछा गया है, इसे हम लोग क्या solve करेंगे, हमें क्या पता है, हमें यह पता है, जब कभी भी A plus 1 by A का value 2 होता है, जब कभी भी A plus 1 by A का value 2 होता है, तो A का value क्या होता है, 1 होता है, यह आप लोगों ने पढ़ा होगा, यह नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं है, यहाँ पे 2 satisfy तभी करेगा, जह हम लोग A के value को 1 रखेंगे, कैसे, A के चगब 1 plus 1 by 1, यह कितना आगया, 1 plus 1, 2 satisfy होगा, यहाँ पे A का value हमेशा 1 होगा, जब A का value 1 होगा, यहाँ पुट करें, अगर A 1 का power 118 plus 1 by 1 का power 117, क्या मिलेगा, यहाँ से 1, यहाँ से 1 by 1, यहाँ नहीं कि 1 plus 1, 2, option number 2, 2, यह हैं 2, option number 2 is the right answer of this question, I think आपको समझ में आया होगा, यह question हम लोगों ने solve कैसे किया, A plus 1 by A, अगर 2 के बराबर होगा, तो A हमेशा 1 के बराबर होगा, A के value को put के यहाँ पे, अब हमें क्या मिला, 1 plus 1 equal to 2, 2 is the right answer of this question, यह था last question, इस से 25 questions के set का, यह expected questions जो मैंने तयार किये, आपके आने वाले CTSL exam के लिए, जो कि 12th of apple से start होने वाला है, तो आप ने यहाँ पे सभी question को solve किया, आपका score क्या रहा, कितने question आप सही कर पाएं, वो आप comment box में लेके बला सकते हैं, और अगर आप practice किये हैं, यहाँ पे, तो भी सही है, यहाँ से आपको पाएं चला होगा, आपके preparation कैसी है, और इस तरह के से आप जो भी यहाँ पे आपको कमी है, उसे आप दूर कर सकते हैं, उन topic पे आप focus कर सकते हैं, उसे आप सुझार सकते हैं, ताकि आने वाले exam में आपको दिक्कत नो अभी भी थोड़ा समय बचा हुआ है, साथ आहट दिन का समय बचा हुआ है, इसमें आप जो भी चीज़े हैं, यह topic आपको लग रहा है, इसमें थोड़ा से प्रिपिशन में कमी रह गई, उसे आप दूर कर सकते हैं, यह देखें, देखते हैं, हम लोगों ने पूरे के पूरे हां 25 questions solve किये हैं, explanation कैसा लगा, question को solve करने का approach कैसा लगा, यह comment से लिखके जरूर से बताएं, और वीडियो को जरूर से लाइक करें, दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें, और मैं आपको बता दूँ कि अगर आप दिखना चाहते हैं, SSC के previous year question, यानि कि 2020, last year में जो exam हुए थे हैं, SC CHSL, SC CGL, CGL के tier 1, और tier 2, इन सभी का SC CGL के 2 shift का paper, last year 2020 में जो exam हुए थे exact question, इसके 2 shift का question, tier 1 के, 2 shift का question, CGL का, last year जो exam हुए थे उनका, और tier 2 के पूड़े के पूड़े 100 question, यह मैंने already solve कर रखे हैं, इस सभी का link आपको मिल जाएगा description box में, और अगर आप इस जगा पे click करेंगे, यहाँ जो i button होता है, यहाँ भी आपको playlist मिल जाएगा, उसमें आपको यह सारे के सारे question मिल जाएगा, जिसे आप देख सकते हैं और वहाँ से आप practice कर सकते हैं, ठीक है, तो i hope आपको आज का question समझ में आया होगा, तो वीडियो को ज़रूर से like करें, दोस्तों के साथ share करें, चैनल सब्सक्राइब अगर नहीं की है अब तक, चैनल सब्सक्राइब अगर बेल आकन जब्सक्राइब करें, आगे भी बहुत अच्छे sessions आने वाले हैं, यह हमारा facebook का page है, इससे आप like कर सकते हैं, follow कर सकते हैं, यह instagram का, यहाँ follow कर सकते हैं, और यह दो हमारे telegram group हैं, इससे आप जरूर से join कर लें, इससे क्या होगी, आपको आने वाले जो sessions होंगे, अभी और 25% के sets मैं यहाँ पे लेकर आने वाला हू आपको आपको सब्सक्राइब जरूर से करें, जिससे आपको notification मिल जाएगी, और telegram group में अगर जूड़ जाएंगे, तो वहाँ भी आपको यह पाचिल जाएगे, कब हमारे sessions आने वाले हैं, so thank you for watching this video, keep smiling always, अच्छे सब्सक्राइब करें, मिलते हैं और फिर next session में, thank you करें